नमस्कार दोस्तों मेहू अतुल और ये है OnePlus 11 5G दोस्तों OnePlus ने इस फोन के लिए OxygenOS 14 का Stable Update रिलिस कर दिया है जो बेस्ट है Android 14 पे तो आने वाले दिनों में OnePlus के अलग-अलग devices के लिए इस अपडेट को रिलिस किया जाएगा आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ इस टर एक इनेवल कर दिया गया है तो इसमें कई सारे ने फिजर्स को एड़ किया गया है तो हम बात करने वाले है टोप 20 न्यू फिजर्स की जो आपको दिखने मिलेंगे Oxygen OS 14 के Stable Update में सबसे पहला जो शांदार फिचर है वो है File Dog का जो आपको दिखनी मिलता है Smart Sidebar में सबसे टोप में यह रहा File Dog अगर आपको इसे Enable, Disable करना हो तो उसके लिए आपको मिलेगी Settings आपको जना है Settings में, Special Features में, Smart Sidebar में और यह रहा File Dog आप इसे यहां से Oni Off कर सकते हो तो File Dog काफी useful feature है इसके ज़री आप अपने किसे भी useful content को या text को save कर सकते हो File Dog में मतलब ही जब भी आपको जरूत पड़ीगी तब आप easily उसे access कर सकते हो अपने content को, जैसे कि मालेदी मैंने screenshot को capture किया है मुझे अगर इसे add करना है File Dog में तो drag किजिए, long tap करके यह हो जाएगा File Dog में save और अगर आपको इसे access करना हुआ या कही भी paste करना हुआ तो मालेदी मुझे WhatsApp में इसे paste करना है तो WhatsApp को open किजिए फिर मुझे इस screenshot को करना है paste तो मैं इसे open करूँगा File Dog को यह ही screenshot long tap किजिए, drag किजिए इस तरह किसे आप easily किसी भी content को drag and drop कर सकते हो किसी भी आप में इसके अलावा आप share के जरे भी अपने photo को save कर सकते हो File Dog में तो आपको यह आप मिलता है share में File Dog का option यह रहा save to File Dog इतना है नहीं आप multiple photos को एक साथ कर सकते हो File Dog में save आपको करना है उन्हें select फिर आपको long tap करना है drag करना है इसरी किसे आप multiple photos को at once मतलब की एक साथ कर सकते हो Place File Dog में और आप जो text उसे भी कर सकते हो File Dog में save आपको अगर इसे करना है copy करके paste तो आपको इसे copy करना है इस तरीके से फिर आपको इसे करना है drag और आपको मिलेगा यहापने File Dog का option और आप जब शायद तब इसे कई पर भी paste कर सकते हो जैसे कि अगर मुझे paste करना है notes app में तो मैं notes app को open करूँँगा और फिर आप यहाँ से किसी भी अपने photo को या फिर file को या फिर किसी भी text को drag करके copy कर सकते हो paste कर सकते हो इस तरीके से same तरीके से आपको मिलता है और एक नया option smart setber में जो है recent files का आपको मिलेगा file log के नीचे यह है recent files जिससे आप इसे open करोगे आपको मिलते है दो types के files एक है image और एक है documents तो आपने recently जो भी files को download किया है जो भी file को review कि आपके phone में या पेशो करेंगे और इच्छी बात है कि अगर आपको किसी भी app में इन files को share करना हो तो आप drag and drop करके काफी easily कर सकते हो मतलब कि माल लेते मुझे इसे share करना है तो मैं इसे लोंटे आप करूँगा इसे drag करूँगा WhatsApp में और मैं काफी easily इसे share कर सकते हो किसे भी contact के साथ इस तरीके से आप देख सकते हो अगर आप चाओ तो set bar में जो recent file का option है उसे head कर सकते हो तो आपको जाना है settings में special features में smart set bar में और यहाँ पे है show recent files आपको इसे off करना है अब आपको यहाँ पे show नी करिगा recent file अगर आपको show करना है तो इसे on कीजिए अब आपको यहाँ पे show करिगा recent files photos आप में काफी आपको शांदार feature add किया गया है जो है smart cutout का तो अगर आपको किसी भी photo में से जो अपना object है उसे cutout करना है मतलब की extract करना है तो आप काफी easily कर सकते हो बस आपको long time करना है उस object पे जिससे कि माल लेती मुझे है यहाँ से इस photo में से इस object को करना है extract तो मैं इस पे long time करूँगा आपको मिलेगा एक शांदार सा animation पिर आप इस cutout को copy से हो या share कर सकते हो अगर आपने कर दिये से save तो काफी अच्छे से जो cutout होगा आपके photo's आप में से होगा इस तरीक से आप देख सकते हो png format में और आप इसे जहाबे चाहे हो आप पे paste कर सकते हो अगर आप चाहो तो अपने cutout को directly से हो कर सकते हो file log में जैसे कि अगर आपको इसे करना है file log में से हो तो long tap कीजिए फिर आपको मिलेगा animation और आपको drag करना है directly उपर में आप इसे place कर पाओगे file log में और आपको जो photo है png format में cutout आपको शुकर हो यहाँ पे file log में आप देख सकते हो माल लेते हैं एक photo में दो या दुसरे ज़्यादा object है आपको सभी को करना है extract तो क्या करोगे जैसे कि अगर आप long tap करोगे तो दोनों अलग-अलग select होंगे जैसे कि आप देख पार हो मैं इसे drag करो तो यह आ रहा है और मैं इसे drag करूंगा तो यह आ रहा है दोनों को करना है तो आपको मिलेगा select all का option सभी को आप एक साथ अब कर पाओगे drag and drop इस तरीके से अब आप अपने phone में जब भी screenshot को capture करोगे तो आपको मिलता है एक श्यांदार नया feature जो है extract content का आपको मिलेगा प्रिव के नीचे जैसे आप इस प्रिटाप करोगे तो आपके screenshot में जो भी text या photo है automatically हो जाएंगे select और आप चाहो तो उस पे long tap करके उस text को कर सकते हो show to file dog, show to notes या फिर copy, share, select all सेम तरह किसे आप photo को भी कर सकते हो save, आपको long tap करना है और आप drag करना है यहाँ आप फाइल डोप में या फिर आप इस पे long tap करोगे तो आपको भी लेंगे same options show to file dog, show to photos home page पे अगर आप गोर करोगे तो आपको bottom में यहाँ पे मिलता है floating search का यह शांदार feature मतलब कि अब आप home page से ही किसी भी आपको search कर सकते हो बस आपको यहाँ पे ट्याप करना किसी भी आपको search करने के लिए पहले आपको app drawer में जाकर उपर में type करना होता था search करने के लिए लेकिन अब आप काफी easily search कर पाऊगे किसी भी आपको यही पे search पे ट्याप करके आलग कि आप इस search floating icon को disable enable कर सकते हो अपनी हिसाप से तो आपको home page पे long ट्याप करना है जाना है more में और यहाँ आपके होगा option जो है show search in the lower part आपको इसे off करना है अब आपको जो option है यहाँ पे show नी करेगा आप देख सकते हो आपके phone में battery health लंबी और बहतर रहे उसके लिए मिलता है एक नया feature जो है stop charging at 80% मतलब कि अगर आप अपने phone को charge करोगे और आपका phone अगर 80% चार्ज होता है तो आपका phone उसके आगे charge नहीं होगा तो उसे enable करने के लिए आपको जाना है settings में battery में battery health में और last में आपको मिलेगा नया शांदार feature जो है stop charging at 80% आपको इसे on करना अगर आप उसकरना चाहते हो तो iPhone की तरह ही OnePlus ने भी अपने phone में dynamic island के feature को implement किया है हाला कि यह जो feature है आपके अवाल clock app और screen recording में ही काम करता है जैसे कि अगर आप clock app में timer को start करोगे तो आप देखोगे यहाँ पे आपको मिलेगा इस तरी किसे willship का icon आप देख पा रहे हो और यह है dynamic island अगर आप इस पे long tap करोगे तो आपको मिलेगा इस तरी किसे detail view यहाँ पे timer और यह है close का option और post का option अगर आप चाहो तो इससे minimize कर सकते हो blank के रहे टाप करोगे अगर आप इस पे टाप करोगे तो यह open हो जाएगा full screen में इस तरी किसे सेम तरी किसे अगर आप open करोगे screen recorder को तो आपको मिलेगा सेम तरी किसे pill ship का icon उपर में आप देख सकते हो उपर में इस तरी किसे और जैसे आप इस पे long tap करोगे तो आप यहाँ पे अलग-अलग options को access कर सकते हो जैसे कि यहाँ पे system sound cone off करने का option है mic cone off करने का option है इसे post करने का option है और इसे done करने का option है अगर आपने done कर दिया तो यहाँ आप से आप उस screen recorder को share भी कर सकते हो इस तरी किसे आप देख सकते हो अब आप अपने phone में अलग-अलग apps के लिए अलग-अलग refresh rate को set कर पाओगे जैसे कि 60, 90 या 120 Hz जैसे कि माल लेते आपको YouTube को run करना है 120 Hz पे तो आप ऐसा भी अब enable कर पाओगे तो आपको जना है settings में, display में और यहाँ पे है screen refresh rate आपको इसे open करना है और यहाँ पे होगा last minute option app specific refresh rate इसे open कीजिए माल लीजए आपको किसी app को करना है 120 Hz पे run तो आपको उस एप पे tap करना है और आपको set करना है 120 Hz पे इसके बाद अगर आप उस एप को open करोगे रन करोगे तो जो एप होगा 120 Hz पे run होगा काफी smoothly आपको मिलेगा experience smart suggestion का शांदार feature याड़ किया गया तो आपको जाना है settings में special features में सबसे पहले होगा smart suggestion इसे open कीजिए तो आप यहां से इसे on-off कर पाऊगे इसे on करने का मतलब क्या होता है तो यह जो feature है काम करता है अब फिलाल दो ही आप में Zomato Swiggy में तो इन apps में से आप जब भी कुछ भी order करोगे तो आपको मिलेगा real time update और जो आप आपके सबी photo video को access नहीं कर पाएगा क्योंकि अब आपको मिलता है selective permission का नया feature मतलब कि आप उसे आपके लिए जितने photo video select करोगे उतने ही photo video वो app access कर पाएगा तो जब भी आपके से भी आपके लिए first time permission को लाओ करोगे तो आपको मिलेगा इस तरीके से यह permission का pop-up जैसे आप ok करोगे आपको मिलेगा है आपके नया option जो है select photos and videos तो जैसे आप tap करोगे और यहाँ पे जो भी photo video आप करोगे select वही photo video यह जो आप है access कर पाएगा जो photo आपने select नहीं किये है जो video आपने select नहीं किये है उन photo video को यह जो app है access नहीं कर पाएगा तो मैंने किया allow तो यही photo video यह जो app है access कर पाएगा एक नए शानदार AOD style को add किया गया है जिसे कहते है carbon footprint तो अगर आप जाओगे settings में wallpaper style में AOD में और यहाँ पे system में आपको मिलेगा यह नया AOD style जिसे कहते है carbon footprint तो यहाँ पे आपको मिलते है तीन style और इसका मतलब क्या होता है तो यहाँ भी लिखा गया है कि अगर आप 10,000 steps चलते हो तो उसके जड़िये आपका जो carbon emission है कम हो सकता है by up to 1.74 kg मतलब कि अगर आप 10,000 steps चलोगे तो यहाँ पे आपको शो करेगा 100% अगर आप 1,000 steps चलोगे तो यहाँ पे शो करेगा आपको 10% तो अब जितने ज़्यादा steps चलोगे उतने परसंट यहाँ पे आपको ज़्यादा शो करेंगे और इसका मतलब है कि जो अर्थ की फोटो है ज़्यादा आपको healthy शो करेगी सेम तरीके से आपे शो किया गया है forest को भी और equal life को भी तो जैसे आप ज़्यादा step चलोगे उस तरीके से ज़्यादा healthy शो करेंगे तो महाँ लेते मैंने अब set कर दिया है equal life को apply करूँगा तो अब देखोगे मैंने अब कोई भी step नहीं चले है तो zero steps पे अब आपको इस तरीके से शो करेगा यह है equal life जो काफी बंजर सा शो कर रहा है तो आपके steps के साब से इसकी condition और ज़्यादा बहतर होगी ringtones में equomorphic themes के नए section को add किया गया तो अगर आप nature inspired जो ringtones है उससे set करना चाहते हो जैसे की water, wind या breeze तो आप उससे set कर पाऊगे आपको जना है settings में, sound and vibration में और यहाँ पे है ringtone और यह रहा equomorphic themes का नया option तो आप कीजिए यहाँ पे दो section piece of mind और video of nature तो अगर आपको किसी भी ringtone को set करना है तो आप कीजी selection इस तरीक से स्यम तरीक से अगर आप जाओगे notification tone में तो यहाँ पे भी आपको मिलेगा equomorphic themes का यह नया section स्यम तरीक से आप यहाँ पे भी जो tone से निसेट कर पाऊगे camera app की UI में कुछ manner से changes किये गए है जैसे कि अगर आप camera app को open करोगे तो यहाँ पे अगर आप गोर करोगे तो lens का icon अब उपर में शो करेगा पहले नीचे शोगता था स्यम तरीक से filter का icon नीचे शो कर रहा है पहले उपर शोगता था और यहाँ पे settings के लिए अब आपको मिलेगे 3 बार और यहाँ पे सभी settings को combine किया गया है resolution, auto HDR, interval और settings और यहाँ पे 5x zoom का भी option दिया गया है अब आपको मिलेगा 1 tap 5x zoom का यह option interval shooting के नई feature को add किया गया जो आपको देखने मिलेगा pro mode में, photo mode में, portrait mode में और night mode में इसका मतलब क्या होता जिसे आप 3 बार पे tap करोगे यहाँ पे आपको शो करेगा interval ट्याप करने पे आपको यहाँ पे शो करेंगे दो option अगर आप शाहती हो इसे shoot करना तो इसे own कीजिए इसका मतलब क्या होता है मान लेते मैंने यहाँ पे straight किया है 5 shots और मैंने यहाँ पे straight किया timer 2 seconds मतलब कि हर 2 second के बाद 5 photo capture होंगी जैसे मैं ट्याप करूँगा आप देखोगे हर 2 second के बाद 5 photo capture होंगी इस तरीके से तो यहाँ पे आप straight कर सकते है maximum 50 shots और यहाँ पे है timer का option 10 seconds तक maximum अब आप अपने photo zap में ही अलग-अलग photo का युश करके jip को create कर सकते हो फिर आप यहाँ से photo को add या remove कर सकते हो इसके अलावा यहाँ पे है crop करने का option अलग-अलग ratio में फिर यह है speed का option तो आप यहाँ से photo को या animation को slow या fast कर सकते हो इस तरीके से इसके बाद है direction का option मतलब कि आपको forward करना है backward या फिर loop फिर आपको करना है tick पे tap तो यह बन चुका है आपका GIF और आपको इस तरीके से save करना है 640p, 960p या 280p तो आपको जिस quality में set करना है इससे save करना है select किजिए, save किजिए तो जो आपका jeep है इस तरीके से show करेगा आप देख सकते हो AI के कई सारे शांदार features को add किया गया है उनमें से एक है photo pixelate मतलब कि माल लेते आप किसे भी app में screenshot capture करते हो या आपका कोई भी data है किसी photo में आपका sensitive data जो आप show नहीं करना चाहते किसी दूसरे वेक्टि को जैसे कि माल लेते मुझे whatsapp में इस screenshot को send करना है किसी और बंदे को जैसे कि माल लेते में screenshot को capture कर दिया अब मैं अगर इसे open करूँगा photo zap में तो यहाँ पे मुझे मिलेगा एक option edit करने पे जो है pixelate और यहाँ पे add किया गया है नया option जो है auto का और आप देखोगे यहाँ पे AI scan करेगा इस data को इस photo को और यहाँ को अगर लगता है photo में कुछ sensitive text या फिर photo है तो उसे blur किया जाएगा automatically आप देख सकते हो और यहाँ पे तिन ओप्शन है blur करने के लिए अलग यहाँ आप इसे manual कर सकते हो यह है manually पर आप अपने इसाब से कर पाऊगे या फिर अगर आपको automatically करना है तो AI पे selection किजिए जैसे कि आप देख पार यहाँ पे date, photo, name और जो number है उसे blur किया गया है automatically अब आप अपने photo को capture करने के बाद भी अपने photo में जो watermark है उसे add कर सकते हो या फिर watermark को अपने photo में से remove कर सकते हो जैसे कि माहल लेते हैं मैंने इस photo में watermark को add किया है मुझे इस photo में से जो watermark है उसे remove करना है तो आपको जना है edit में और यहाँ पे जना है watermark में अगर आपको watermark नहीं चाहिए तो none paste it किजिए अगर आपको चाहिए general वाला तो general पे किज़ी selection या फिर hassle blood अगर आपको करना है इससे customize तो यहाँ पे है information आप कौनसी info यहाँ पे show करनी है device model date and time या फिर आप अपने हिसाब से कोई भी text भी add कर सकते हो अपने यहाँ पे जैसे कि yes techno तो अब आपको यहाँ पे show करेगा यह text watermark में आप देख सकते हो इसके अलावा यहाँ पे position को आप चेंज करपाऊगे top left, bottom left, center, bottom, top right या फिर bottom right आप देख सकते हो इतना है नहीं अगर आप चाहो तो phone size है उससे भी change कर सकते हो large medium या फिर small इस तरीके से अगर आप किसी photo में watermark को add करना भूल गए तो आप उससे फिर से add कर सकते हो capture करने के बाद भी तो आपको edit करना है जाना है watermark में और यहाँ पे आपको बिलेंगे option watermark के लिए आप इसे customize भी कर सकते हो सेम तरीके से predictive back animation की feature को add किया गया है जो अब क्यावल काम करता है क्यावल दो ही आप में phone app में और calendar app में इसका मतलब क्या होता है तो अगर आप उस app को open करोगे और फिर आप back करोगे तो आपको इस तरीके से मिलेगा animation आप देख पारे हो जैसे कि app close हो चुका है लेकिन फिर भी आपको इस तरीके से शो करेगा सेम तरीके से calendar में भी आपको इनिमेशन शो करेगा इसे केते है predictive back animation आप देख सकते हो तो इसे enable करने के लिए आपको जानना है settings में about device में यहाँ पे होगा version फिर आपको version number पे लगातार 7 dams टाप करना है 1234567 back जाओगे तो यहाँ पे है additional settings और इसमें आपको मिलेगा नया option developer options का इसे open कीजिए और फिर यहाँ पे आपको मिलेगा नीचे यह option आपको इसे on करना ही रहा predictive back animation link to windows के feature को integrate किया गया है अब settings में ही मतलब कि अब आपको उसे download नहीं करना पड़ेगा अब जो link to windows का feature है आपको मिलेगा settings में ही inbuilt तो अगर आप जाओगे settings में connection and sharing में आपको नीचे में लेगा यह option link to windows आप यहाँ से on कर सकते हो इसे on करने का मतलब होता है कि आप अपने phone को connect कर पाओगे अपने PC के साथ और आप अपने phone के calls को message को और files को access कर पाओगे अपने PC में अब बात करते है missling एस features की मतलब की कुछ manner से changes अगर आप जाओगे settings में display and brightness में font में तो यहाँ पे आपको मिलेगा एक नया phone style जो है one sense तो इससे add किया गया है one sense आप इससे apply कर सकते हो font size है उसे भी change कर सकते हो और font weight को भी इससे change कर सकते हो इस तरीके से यह है नया phone जो है one sense pin pad पे आपको मिलेगा एक नया change मतलब की अब जो number से आपको इस तरीके से greyish background के साथ शो करेंगे circle shape में पहले हैं यहापे कोई भी shape या circle नहीं होता था दोस्तो तो यह थो top 20 new features जो आपको दिखनी मिलते है oxygen OS 14 में इन में से सबसे शांदार feature आपको कुनसा लगा आप मुझे बता सकते हो comment box में अगर आपको कोई भी सवाल हो तो आप हमें पुच सकते हो आप मुझे instagram पे या फिर twitter नहीं के accept पे भी message कर सकते हो इस video को देखने के लिए धन्देबाद दोस्तो